हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? यार MONEY MARKET INSTRUMENT BUSINESS STUDIES CLASS 12 का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। हर साल इस पे क्वेश्चन आता है MONEY MARKET INSTRUMENTS पे, वेदर वो डायरेक्ट क्वेश्चन की फॉर्म में हो या फिर केस स्टडी की फॉर्म में हो। तो MONEY MARKET INSTRUMENT अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज मैंने एक ट्रिक बनाई है जिसके थ्रू आप लोग इजीली MONEY MARKET INSTRUMENTS को लर्न कर लोगे और कभी भी नहीं भूलोगे। So my name is Harsh Thapar, I am a commerce graduated teacher and let's start.
देखो, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि सीयूईटी की नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है और ये एग्ज़ाम हर एक बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक अच्छा कॉलेज सिलेक्ट करना, एक अच्छी यूनिवर्सिटी टारगेट करना, ये हर बच्चे का ड्रीम होता है। इसी को देखते हुए अनअकैडमी ने स्पेशल क्लासेस स्टार्ट करी है आप लोगों के लिए, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च से स्टार्ट हो रही है, जिसमें आप लोगों के सारा का सारा सिलेबस कवर होगा। मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या बेनिफिट्स रहने वाले हैं। आप लोग को फ्री मॉक टेस्ट मिलेंगे, क्विजेज मिलेंगे जो कि आपको अच्छा स्कोर कराने में हेल्प करेंगे। आप लोग को फ्री स्पेशल क्लासेस मिलेंगी, आपको स्ट्रक्चर रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन रहेंगे और सारा का सारा जो ये एक्सटेंशन आप लोग के लिए रहेगा जब तक आप लोग का सीयूईटी का या फिर सीयूसीईटी एग्जाम नहीं होता है तब तक आप लोग का फ्री एक्सटेंशन रहेगा इस बैच का। अगर आप लोग रेफर कोड यूज करोगे HARSH1010 तो आप लोग को टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है। सीयूसीईटी यूजी साइंस के लिए जो हमारे पास एजुकेटर्स हैं सारे के सारे बेस्ट एजुकेटर्स हैं, लाइक विनीत रमेश सर है मैथमेटिक्स के लिए, संगीता खत्री मैम है केमिस्ट्री के लिए, भावना पुरी मैम है बायोलॉजी के लिए और मनोज कुमार सर है फिजिक्स के लिए। देखो जो हमारा पार्ट ए है जो कि सबके लिए कंपलसरी है, चाहे वो कॉमर्स स्टूडेंट हो, साइंस स्टूडेंट हो या आर्ट्स स्टूडेंट हो, सबके लिए कंपलसरी है पार्ट ए। इसमें भी आप लोग को बेस्ट एजुकेटर्स मिलते हैं, लाइक विनीत रमेश सर है आपके पास क्वांट्स के लिए, दीपांशु गर्ग सर है आपके पास एल आर डी आई के लिए, रोबिन शर्मा सर है जनरल अवेयरनेस के लिए और शिप्रा मिश्रा मैम है इंग्लिश के लिए। देखो लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, आप लोग अभी के अभी ये बैचेस स्टार्ट कर सकते हैं। जितना जल्दी स्टार्ट करोगे उतनी जल्दी आप लोगों की प्रिपरेशन होगी और आप लोग कंपेटिवली आगे रहोगे बाकी बच्चों से। लिंक डिस्क्रिप्शन में टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट लेने के लिए आप लोग रेफर कोड यूज़ कर सकते हो HARSH1010, आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। देखो इस बैच में एक अच्छी बात भी है कि आप लोगों को सीयूसीईटी के लिए मॉक टेस्ट मिलते हैं, लाइव मॉक टेस्ट होते हैं जो कि हर हफ्ते होते हैं। दो घंटे का मॉक टेस्ट होता है। मॉक टेस्ट बहुत ज़्यादा यूजफुल इसलिए रहते हैं क्योंकि मॉक टेस्ट से आप लोग की रैंक पता लग जाती है कि बाकी बच्चों में आप लोग कितना आ गया, आप लोग किस लेवल पे हो। तो फ्री में आप लोग को ये मॉक टेस्ट भी मिलते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में अभी जाके आप लोग ये बैच ज्वाइन कर सकते हो। रेफर कोड है HARSH1010, इंस्टेंट टेन परसेंट का आप लोग को डिस्काउंट मिल जाएगा।
देखो जो न्यूमोनिक है वो कुछ इस तरीके से, यहाँ पे आपको सलमान भाई दिख रहे हैं सीटी मारते हुए और पीछे आपको बैकग्राउंड में डांसर्स दिख रही हैं। टोटल मिला के चार डांसर्स है, तो सलमान भाई को कम से कम भी चार सीटी मारनी चाहिए। तो चार सीटी ही आज का हमारा न्यूमोनिक रहने वाला है, चार सीटी।
ठीक है, फोर सी टी आज का हमारा निमोनिक है जिसके थ्रू आप लोग इजीली MONEY MARKET INSTRUMENTS को लर्न कर सकते हो। MONEY MARKET INSTRUMENT जैसे कि मैंने आपको बताया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप कैसे इसको लर्न एंड विजुअलाइज करोगे, आपको यहाँ दिख रहा है, यहाँ पे सलमान भाई को चार डांसर्स के अकॉर्डिंगली चार सीटी मारनी चाहिए कायदे से। तो फोर सी टी आज का हमारा निमोनिक रहेगा। फोर सी टी कैसे लिंक्ड करता है ये हमारे MONEY MARKET INSTRUMENT से, मैं आपको समझाता हूँ। देखो, सो मैंने आपको भी क्या दिखाया, आपको क्या लर्न करना है। बेसिकली आपको लर्न करना है फोर सी और एक टी। तो चार सी और एक टी मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखाता हूँ। देखो चार सी दिख रहे होंगे आपको और एक टी दिख रहा होगा। यही हमारे MONEY MARKET INSTRUMENTS है। इसी तरीके से आप लोग को हमेशा लर्न रहेंगे MONEY MARKET INSTRUMENTS। चार सी लिखो और एक टी लिखो, चार सी और एक टी। पहले वाले सी का मतलब है कमर्शियल पेपर। कमर्शियल पेपर का मतलब क्या होता है, जब एक कंपनी को पैसों की नीड होती है तो वो कमर्शियल पेपर के थ्रू पैसे रेज कर सकती है, फंड्स रेज कर सकती है, उसको बोलते हैं कमर्शियल पेपर। कमर्शियल बिल क्या होता है, जब भी कोई बायर या सेलर कोई भी चीज क्रेडिट पे बेचता है या क्रेडिट पे खरीदता है तो एक कमर्शियल बिल इश्यू करता है। कमर्शियल बिल में दो होते हैं, बिल रिसीवेबल और एक होता है बिल्स पेबल। बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेबल, ये लोग ये सब चीजें हम लोग ने अकाउंट्स में भी पढ़ी है, बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेबल। ठीक है, थर्ड सी का मतलब क्या है, कॉल मनी। कॉल मनी क्या होती है, जब एक बैंक को पैसों की नीड होती है तो वो दूसरे बैंक से कॉल रेट पे पैसा ले लेता है, उसको बोलते हैं कॉल मनी। ठीक है, चौथे सी का मतलब है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट। जब भी कोई पैसा डिपॉजिट होता है किसी कंपनी में, अपने इन्वेस्टमेंट को अगर आप एक कंपनी में डिपॉजिट करते हो ताकि आपको इंटरेस्ट मिले, तो वो आपको एक सर्टिफिकेट देते हैं कि आपने पैसा यहाँ जमा किया, that's called certificate of deposit. Treasury bill क्या होता है, treasury bill central bank issue करती है गवर्नमेंट के बिहाफ पे, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे इशू करा जाता है ट्रेजरी बिल। जनरली डिस्काउंट पे इशू होता है और ये पार पे रिडीम हो जाता है। तो सपोज टू से अगर आपने ट्वेंटी फोर थाउजेंड का ये लिया ट्रेजरी बिल, तो दो से तीन महीने बाद आपको पूरे पच्चीस हज़ार रुपये मिल जाएंगे जितने का ट्रेजरी बिल था, तो आपको वन थाउजेंड का बेनिफिट हो जाएगा इसके ऊपर। ठीक है, समझ आया ट्रेजरी बिल क्या होता है। तो ये चार सी और एक ये टी है, ये MONEY MARKET INSTRUMENTS है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्वेश्चन ये जरूर एग्जाम में आता ही आता है, या तो डायरेक्ट फॉर्म में आता है या इनडायरेक्ट फॉर्म में आता है। तो इसको एक बार अच्छे से पढ़ लो, समझ लो और याद कर लो। आई होप आप लोगों को ट्रिक समझ आ गई है कि आप लोग किस तरीके से याद कर सकते हो अपने MONEY MARKET INSTRUMENTS को। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। तब तक के लिए all the very very best. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you.